Renault company के फोर व्हीलर में HSRP registration का फुल प्रोसेस इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं। और भी गाड़ियों का अगर आप registration प्रोसेस देखना चाहते हैं तो चैनल पे वीडियो मिल जाएगी, वहां पे आप जाके देख सकते हैं। वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको रिसिप्ट डाउनलोड करने में कोई भी परेशानी ना हो। HSRP registration में ज़्यादातर लोगों को रिसिप्ट डाउनलोड करने ऑर्डर नंबर में ही प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखें और जो भी परेशानी हो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हर कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
HSRP registration करने के लिए आपको बुक माई HSRP पे आना होगा। उसके बाद यहाँ पे high security registration plate with colour sticker पे यहाँ पे क्लिक करना होगा। इससे पहले फ्रेंड्स आप यहाँ थ्री डॉट पे जैसे क्लिक करते हैं, यहाँ से आप अपना ऑर्डर ट्रैक कर सकते हैं। Reschedule appointment, cancel order, receipt validity, contact us पे क्लिक करके यहाँ से इनका जो है कस्टमर केयर नंबर आप निकाल सकते हैं। बैक चलते हैं हम लोग। High security number plate पे जैसे ही क्लिक करते हैं, स्टेप वन में आपको Vehicle मेक का ऑप्शन आता है। यहाँ से जिस गाड़ी का आप करवाना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए। तभी हम फोर व्हीलर पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। Then यहाँ से नीचे स्क्रॉल करिएगा, आपको यहाँ से चार्जेस दिख जाते हैं। आपकी जिस कंपनी की गाड़ी हो यहाँ से आप अपना चूज करके आगे बढ़ जाइए। अभी हम रिनाल्टस पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। उसके बाद जिस स्टेट से यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। Then आपके पास स्टेप थर्ड में प्राइवेट और कमर्शियल का ऑप्शन आता है, तभी हमको प्राइवेट पे क्लिक करना होगा। यहाँ से स्टेप फोर में आ जाते हैं। यहाँ से फ्यूल टाइप चूज कर लीजिए, जो भी गाड़ी में फ्यूल लगता हो। तो अभी हम यहाँ से पेट्रोल पे क्लिक करते हैं। Then step five में इस पर क्लिक करना होगा एल एम वी पे। Then यहाँ से नेक्स्ट कर देना होगा आपको। अब स्टेप सिक्स में आप पहुँचते हैं। यहाँ से Vehicle इन्फॉर्मेशन आपसे मांगी जाती है। यहाँ से भारत स्टेज में अभी हम डाल देते हैं बी एस थ्री। अब उसके बाद फ्रेंड्स आपको इसको अगर पता करना है तो Vahan master app का link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से गाड़ी नंबर डाल के सबसे नीचे फ्यूल टाइप में लिखा होगा कौन सा फ्यूल लगता है, तो वहाँ से आप पता कर सकते हैं बी एस स्टेज। तो यहाँ से हम बी एस थ्री डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पे registration डेट डालना होगा, registration नंबर, चेचिस नंबर आखिरी पाँच अंक और इंजन नंबर भी आखिरी पाँच अंक। फिल करने के बाद आपको ऊपर स्क्रॉल करना होगा। अब यहाँ से आप कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आरसी में जो भी आपको डिटेल लिखी होगी आपको यहाँ पे फिल करना होगा। ऑनर नेम में मतलब गाड़ी का नाम डालना होगा, ईमेल आईडी डालनी होगी और ऑनर नंबर डालना होगा। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर इसमें कोई भी आप डाल सकते हैं। ऑनर नंबर मतलब कॉन्टैक्ट नंबर। बिलिंग एड्रेस में आपको आरसी में जो एड्रेस लिखी होगी आपको यहाँ पे डालना होगा। अपना स्टेट यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए। अभी हम यहाँ से उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद सिटी डाल देनी होगी। Then यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना होगा। ये जो जीएसटी नंबर फ्रेंड्स यहाँ दिख रहा है ये ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे जैसे क्लिक करते हैं, अब आप पहुँचते हैं स्टेप सेवन में डिलीवरी के ऑप्शन में। होम डिलीवरी में एडिशनल आपको ढाई सौ रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ेगा डीलर पॉइंट। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप होम डिलीवरी जो है मत चूज कीजिए, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा लोचा हो रहा है यूपी में। आप चेक करने के लिए आप इस पर जैसे क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर आपको पिन कोड डालना पड़ेगा अपने एरिया का।
तभी मैंने पिन कोड डाल दिया। यहाँ पे चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करेंगे तो ये currently service is not available इस एरिया में दिख रहा होगा। शहर का डालिएगा, हो सकता है कहीं कहीं होगा अभी। तभी हम बैक चलते हैं। उसके बाद यहाँ पे डीलर अपॉइंटमेंट पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड्स ऑल पे आपको क्लिक करना होगा, अपना सिटी यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तभी हम यहाँ से चलिए PrayagRaj अपना सेलेक्ट करते हैं। देन यहाँ से आपको अपना पिन कोड डालना होगा। अब फ्रेंड्स आपको पिन कोड यहाँ पे वही डालना होगा जहाँ पे जाके आपको डीलर अपॉइंटमेंट के पास नंबर प्लेट गाड़ी में लगवानी होगी। तो आप गांव का भी डालेंगे तो यहाँ पे डाल के चेक कर सकते हैं। तो अभी देखिए श्री ग्रैंड ऑटोमोबाइल्स आ जाएगा यहाँ पे, इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ से आपको जो है चार्ज दिख जाएगा six nine three point eight four इतना चार्ज है और एड्रेस दिख जाएगा। उसके बाद आपको जो सबसे पहली डेट मिलेगी अपॉइंटमेंट की नंबर प्लेट फिट करवाने के लिए, वो मिलेगी इकतीस बारह दो हज़ार बीस, टाइमिंग ये। अब नीचे स्क्रॉल करिएगा, यहाँ से कंपनी की पूरी डिटेल आती रहती है। तो यहाँ से फ्रेंड्स कंफर्म डीलर पे आपको क्लिक करना होगा सिंपली। नेक्स्ट पेज पे ये जाता है। अब यहाँ से आप स्टेप नाइन में अपॉइंटमेंट स्लॉट पे आ जाते हैं। अपने हिसाब से अपनी डेट यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। तभी हम बाय डिफ़ॉल्ट इकतीस ही रहने देते हैं, दिसंबर इकतीस। नीचे स्क्रॉल करके आप टाइमिंग अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। तभी हम बारह से दो कर देते हैं। अब देन यहाँ से आपको कंफर्म प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। स्टेप टेन में आप आ जाते हैं बुकिंग समरी। यहाँ से डेटा आप मिला लीजिएगा, अगर पूरा डेटा आपका सही है तो आपको फ्रेंड्स यहाँ से कंफर्म प्रोसीड पे क्लिक कर देना होगा। स्टेप इलेवन में आप, आप, आप आ जाते हैं। यहाँ से अपना ऑनर नेम देख सकते हैं, मोबाइल नंबर देख सकते हैं, एड्रेस देख सकते हैं, ईमेल आईडी। अगर फ्रेंड्स आपको मैसेज इसी नंबर पे चाहिएगा जो आपने नंबर ऊपर लिखा हो तो इस पर क्लिक कीजिएगा, वो नंबर फिर से यहाँ पे आ जाएगा। अब नीचे जैसे स्क्रॉल करते हैं, यहाँ से फ्रेंड्स जो इसका चार्ज है वो आप यहाँ से देख सकते हैं, कितना जीएसटी लगा है, कितना सीजीएसटी लगा है। उसके बाद टोटल चार्ज यहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ से टर्म कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे, पे ऑनलाइन पे ओके करेंगे आप, ये आपको रिडायरेक्ट करेगा पेमेंट साइट पे। अब मैं आपको रिकमेंड करूँगा फ्रेंड्स कि अगर आप यहाँ से वॉलेट फ़ोन पे पे क्लिक करते हैं, पे पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ से चार्ज देख सकते हैं बढ़ बढ़ जाता है। तो आपको यहाँ से यूपीआई फ़ोन पे पे क्लिक करना होगा, पे पे क्लिक करना होगा। देखिए वहाँ से उतना ही चार्ज है। तो फ्रेंड्स आपको यूपीआई फ़ोन पे पे क्लिक करना होगा, थोड़ा चार्ज लगता है पॉइंट ज़ीरो सिक्स। तो यहाँ से कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना होगा।
ये अब आपको रिडायरेक्ट कर देगा आपके फ़ोन पे पे, आपको वेट करना होगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं हम फ़ोन पे पे आ जाते हैं। तो यहाँ से जिस भी बैंक से आप पेमेंट करना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए। सेंड पे पे जैसे क्लिक करते हैं यहाँ से आपको पासवर्ड डालना होगा, देन पेमेंट सक्सेसफुली पेड हो जाता है। आपको वेट करना होगा, बैक नहीं करना होगा। अब यहाँ से आप देखते हैं कि आपकी रिसिप्ट जो है आ जाती है। आपको ऑर्डर नंबर का स्क्रीनशॉट ले लेना होगा। उसके बाद नीचे भी स्क्रॉल करके आपको इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना होगा। देन आपको ऊपर जैसे स्क्रॉल करते हैं प्रिंट का ऑप्शन आता है, आप इस पर क्लिक करके इसको फॉर्म को प्रिंट कर लीजिए। इस तरह का कुछ इसका एक इंटरफेस आता है फॉर्म।
इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन हो, सुझाव हो तो मुझसे कमेंट कर सकते हैं। Instagram पे फॉलो करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से मुझे आप Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।